दीखिए चाहत की बज़े यह है, रिआ को कुन नहीं साहता है। अच्छों के साथ खरूर अच्छा ही करते हैं। और इनों आईसे शक्सित हैं। कि इनके बाहरे में बोलना बोले तो बहुत ज्यादा वक्त होना, मैं मुक्तसर साब बोल देता हूँ, भई लोग बीमार होते हैं, या किसी की घर कारवाई हो, या कोई भी अच्छा इंसान हो, उसके घर बार बार उसे घर को जाना, उसे मिलना, उसकी खेर खेरत पुछना, ज इसे ही जो आज भी कोई बीमार होता है, तो उसके घर जाके उसकी खेर खेरत पुछना, कोई आस्पिटल में रहता है, उसके आस्पिटल में जाके उसके क्या इंतजाम करना, दवाई कर रहे, या पैसे से रहे, आईसा बहुत सारा जो है ये खिजमत करते हैं, लोगों को च इस वज़े से हर कोई जो है, इनकी चाहत में जो ये खुछ आप जो बाच चली है, इसका थोड़ा सा हवा इनको लगी है, बस कुछ होगा नहीं, ऐसे आशिक हों के लिए जो कुछ होता ही नहीं है, बरहा हम सो इसलिए दौा कर रहे हैं, अल्ला हम इनको जल से जल से होकर हम हमारे बीच आएँ, हमारे सातर है, फ़जर शहीद की बारगामें इसलिए खुसूसाना है, यह ऐसे शहीद हैं, यह भी जो है, हमारे शहर करनाटक के लिए, हिंदुस्तान के लिए, बहुत ऐसे ऐसे अन्जाम दिय हैं, यह भी हिंदु, मुसल्मान, इसाइफ सब को ले के बीड़िये बीद आशिक हैं इस वाम हिंदो मुसल्मन को सब को लेकर चलते हैं इस Würघ हैं जहां भी सब मिलकर इनके लिए दुआ कर रहे हैं कोई पूजा कर रहे हैं चर्च में जाकर वह भी उनके हिसाब से हर कोई अपने-पने मजभब के सबसे इनकी दिल्वा कर रहे हम लोग भी हर अकल हम लोग घर में भी रखे थे दूआ की फिल रखे थे थे तान बोलिए भाई कौन है ऐसा इनसान इतना जाके इतना सखी कौन है बताओ आज क्या नहीं कर रहे हैं बोलो यह काम ऐसा न नालायक लोग जो है इनके खिला बोलते हैं वो तो हदां से चला आ रहा है सरकार की शान में कोई कुछ बोल देते थे ऐलावालों की शान में कुछ बोल देते थे एक नेक इनसान है इनके बाहरे में बोल रहे हैं तो क्या भी नहीं परवा नहीं करना चाहिए